नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको बताऊँगा अगर आपके खेत के पास में पेड़ हैं, अगर उन पेड़ों को अगर आप सुखाना चाहते हैं तो कैसे सुखाएँगे? दोस्तों, खेतों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं ये पेड़। दोस्तों, जिस प्रकार आप देख पा रहे होंगे, ये थोड़ा जूम कर लेता हूँ। मेरे उस तरफ़ नरमा ठीक खड़ा है, जो आगे की तरफ़ है, जो पेड़ों के पास है, वहाँ पर नरमा है ही नहीं और कुछ है तो वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। तो इसलिए आपको बताऊँगा किस तरह से आप पेड़ सुखा सकते हैं आसानी से। दोस्तों, इसमें जो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ, ये सबसे सस्ते ट्रिक है। इसमें आपको दस रुपये का खर्चा होगा, मात्र दस रुपये का खर्चा, और आप एक पेड़ आसानी से सुखा सकते हैं। दोस्तों, इसमें जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ, इसमें कुछ सावधानियाँ भी रखनी होंगी, तभी जाकर ये सस्ते में भी पेड़ सूख सकता है। दोस्तों, नॉर्मल साइज़ का पेड़ के लिए आपको दस रुपये के लगेंगे। दस रुपये का एक एसिड आता है, मैं आपको इस वीडियो में स्क्रीनशॉट बता रहा हूँ एक उस एसिड का। वही एसिड लाना है दोस्तों, दूसरा नहीं लाना। ये जो एसिड है, ये टॉयलेट एसिड आता है, ये मात्र आपको दस रुपये की एक बोतल मिल जाती है। ये दस रुपये की बोतल आपको किराना स्टोर, जहाँ से हम घर का सामान खरीदते हैं, का चीनी, चाय पत्ती, ये अगर वगैरह घर वाला जो सामान खरीदते हैं वहीं पर मिल जाता है। और ये आप ज़्यादातर लोग बाथरूम टॉयलेट साफ़ करने के लिए यूज़ करते हैं और हो सके तो आपको घर में भी मिल जाएगा। दोस्तों, आपको ध्यान क्या रखना है इसमें, क्योंकि ये एसिड बहुत ही थोड़ा सा मतलब ज़्यादा हानिकारक होता है पेड़ों के लिए। अगर आप इसकी जड़ों में खोद कर अगर ये बोतल आप एक बोतल डाल दी तो बस पेड़ सूख जाएगा एक से दो दिन के अंदर। दोस्तों, करना क्या होगा आपको, और सावधानी भी मैं बता दूँगा, पहले इसका यूज़ कैसे करना है वो बता देता हूँ। भी ये जैसे यहाँ पर बिल्कुल पेड़ के पास में आपको खड्डा खोद लेना, आधा फुट, सिर्फ़ आधा फुट, ज़्यादा नहीं खोदना, आधा फुट, और उसी के पास में यहाँ पर कट लगा देना, नीचे आधे फुट के नीचे कट लगा देना, किसी कुल्हाड़ी से, चाकू से, कोई भी तीखे ज़्यादा से अच्छा कट लगा देना कि ऊपर की खाल उतर जाए, ताकि वो केमिकल पेड़ के अंदर वाले हिस्से पर लगे और पेड़ सूख जाए। ये तो हुई आसान ट्रिक, ठीक है। दूसरी सावधानी बता देता हूँ दोस्तों, सावधानी ये रखनी है कि आपको वो एसिड अपने हाथों पर, आँखों पर या कहीं भी शरीर पर नहीं गिरने देना है। और जब भी आप ये एसिड इसके अंदर डालें उस समय मुंह पर कपड़ा जरूर लगा लें, नहीं तो दिक्कत आ सकती है, क्योंकि ये एसिड थोड़ा सा उल्टी और आने लग जाती है, नहीं तो दिक्कत आ जाएगी, इसलिए बता रहा हूँ ये मुंह पर कपड़ा जरूर लगा लें, हो सके तो आंखों पर चश्मा भी लगा लें, ठीक है। लास्ट बात फाइनल, इस बात का जरूर ध्यान रखना है दोस्तों। हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, जितने भी लोग इस वीडियो को देखें सभी के सभी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक की जो जरूरत नहीं है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बस इतना ही बहुत है दोस्तों। सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी से। जय हिंद, वंदे मातरम।